मैं आपकी नौकर्ड नहीं हूँ, जो आपकी हर बात मानू, इसलिए खबरदार, अगर अगली बार मेरे साथ जबर्दस्ती की, या मुझ पर हुकुम चलाया, मैं आपको पीट दूंगी! महर! क्या कर रही है तुम? ओ, यह तो छोटी सी बात थी! नहीं बाप मुझे, बड़ों का मान समान छोटी बात नहीं होती! अगर आपका कोई अपमान करेगा, वो मुझसे बरदास्त नहीं होगा! यह है वो महरी क्यो रहा हूँ! मैं तुम गुखते में, बहुते चुटा! बहुते चोड़ों तुम बैटो! बहु शांतों जाओ! बहु! पास्मुँगा… महापस्म पर ही अपने एक इशारे पर अपने सामने वाले को बासम कर देती हैं बारे साथारन मामुली पृत्षी विवासी की इतनी हम्मत कि वो महा बासम पारी पर हमाद उठाए सजा में लेगी कड़ी सजा में लेगी आसमा ये आसमा आसमा बासमा अरे मिता शोर क्यों है बार अभी देखता हूँ मेर ने ये ठीक नहीं किया बहिश हाँ समिता मैं भी मानता हूँ लेकिन मेर छोटी है उससे गलती हो गई ऐसी गलती इस गर में बरदाश्ट नहीं की जाईए सही कहां अभाँ बासमा बादी नाट इस्तrख की कह दी पर दाव्डार्स कर्टीए और नामाव कर्टीए पासमा अभाँ पासमा महर महर तुम लोग क्यों रही हो बल्लू महर ने दादा जी के साथ उची आवाज में बात की इसलिए माने उसे थपड मारा सिर्फ उची आवाज में बात नहीं की बापु जी का अपमान भी किया है वहू बच्चे प्यार करते हैं मुझसे और प्यार में कभी-कभी हो जाती है गलती लेकिन तुमने महर पे हाथ उठाके अच्छी बात नहीं है स्पिता महर तो छोटी है हो गई उसे गलती लेकिन सही गलत की समझ तो तुम्हें है ना नहीं महिश इस घर के नियम और संसकार अगर बच्चे नहीं समझेंगे ये चीज मुझसे बरदाश्ट नहीं होगी हाँ महर मा सही कह रही है चाहे जो भी बात हो तुम्हें दादाची से उन्ची आवाज में बात नहीं करनी चाहिए था बल्लू महर को मालूम है कि उससे गल्ती हुई है तब ही तो वो रो रही है हाँ तो महर पर हाथ उठाकर मैं भी खुश नहीं हूँ मैंने भी पहली बार ऐसा किया अत्या मा जी फटक ली वहाँ महर रो रही है और यहाँ और आसो चाहे किसी की भी आखों में हो अच्छे नहीं लगते इसलिए महर तुम मां से माफी मांग लो और मां अब महर को माफ कर दीजिए बल्लू यह बात तुमने एकदम सही कही महर तुम सोच क्या रही हो मां से माफी मांगो मां मुझे माफ कर दो वो इस सुबह से बहुत परिशान थी और ख़बराय हुई थी इसी इस सो बहुत बढ़ी गलती होगे खुआ बात नहीं दादा जी प्लीज प्लीज मुझे माफ कर दो बेटा मुझे बुरा लगा ही नहीं तो माफी किस बात की और बहु तुम भी इसे माफ कर दो लेकिन महर प्लीज सुबह से तु परिशान क्यों थी वो अंकल सुबह हमारे बस में बहुत बड़े दानव ने हमला किया था तो इसलिए महर परिशान होगी क्या इतना सब कुछ हो गया और तुम लोगों ने बताया थक नहीं तुम लोग सब ठीक तो हो ना अत्तमा जी फोटग ली लो भूल गई अंटी गुसा और पहले जैसी हो गई मा मा हम सब ठीक हैं बालवी ने हमें बचा लिया और पते बालवीर, तुमने क्या सोचा है? मुझे सोने रहा चिन दिखाने के बारे में? ठीक है मेर, चलो माना, तुम सबको कहानी बताओ, मैं और महर इद्धी के गर जाकर किताबी लिकर आते हैं हाँ, हम अभी आते हैं चलो बोस, यह कैसी गान है? अच्छी गान है अरे बोस, अच्छी मतलब, इसके फीचर्स बताओ, फीचर्स ओ यह एक स्पेशल टॉइगन है स्पेशल? कैनी हमारी तरा? हाँ, केवल, हमारी तरा ही ऐसे भी, मान्टु बोस में क्या स्पेशल है? मेरी एक स्पेशल है क्या? यह गन? नहीं, मेरे मुक्के कैसा लगा? हाँ, ऐसा लगा? हाँ, बोस, हमारी छोड़िये अब अपनी बताओ, अब यह गन काँ से लाए? हाँ, ओ, यह गन, मेरे पपा, मनी राम दग्रेटेस लखानी, जर्मनी से लाए है बोस, आप आपके पापा को कह दो, यह मैं यह बिल्कुल भी अच्छा ने लगा यह भी कोई लाने की जीज है? लाना आज़ो तो मोबाइल लाते है, वीडियो गेम लाते है यह गन चही काम चला लेंगे यह गन कमाल की है बस, यह कमाल के गन तो आपने ले ले ले, यह जिन कमाल ने आपको कुछ कहा नहीं कमाल है चब, कमाल मतलब स्पेशल गन है एक काम कर, तू वहाँ जाके खड़े हो जा ओके बिस्वेट एन वाच बच्छ प्रश बच्छ प्रश जाँ वार डाला, प्या जोड़दार गन है तो, देखा, मैंने कहा था ना, यह बहुत जोड़दार गन है, हे, वो देखो, भल्लू और मैं, अब देखना, मैं इस गन से उनके ओपर फाय करूँगा, और उनका बैन बजा डालूँगा, मैर, मैं तुमें सुनेरा चिंग दिखाने के लिए तो ले जा रहा हूँ, लेकिन तुमें उसे वादा करना होगा, कि तुम उस सुनेरे चिंगो, सिफ देखोगी, उसे चूओगी, हाँ, हाँ, मैं उसे नहीं चूओँ, बस उसे देखूँ, मैं तो सिर्फ उसे वहां से उठा हाँ हाँ ठीक है पर अगर मुझे पर विश्वास ने तो ठीक है मुझे मत ने कर जा अरे नहीं ने महर ऐसे कोई बात नहीं है तुम तो जानती हो ना कि मैं यह सब राणी परी के आद्यश के खिलाब जाकर पर रहा है और सिर्फ अपनी दोस्तिर निभाने के लिए कर रहा हूं मैर इसलिए मैं मैं इतना ही चाहता हूं कि कोई गड़बड ना हो गड़बड तो होगी बालवीर और इतना ही बड़ी गड़बड होगी कि तुम्हारे साथ राणी परी के भी होश ओड़ जाएंगे बलू तो चिंदा क्यों करता है मैं हो ना कोई गड़बड नहीं होगी और हम बास और कुछ कहा ना तो मैं तुझे पीट दूंगी चलो मैर हम वहाँ चलते हूं चलो मैर हां यह तो नुका गए बालवीर राणी परी ने तो कहा था कि सुनरा चिन कड़ी सुरक्षा के बीच एक परवत के अंदर है लेकिन यह तो ना कोई परवत ना परीयों के दारा की होई कोई सुरक्षा है महर तुम शायद भूलगे राणी परी ने कोई परवत नहीं कहा था बलकि माया भी परवत कहा था जिसके अंदर कोई सुरक्षा नहीं क्योंकि वो परवत ही माया भी है महत उस परवत के अंदर मेरे और परियों के अलवा कोई नहीं जा सकता आप आजिर माया भी इस है तिक नो परवत है का महत तुम्हें अभी वो परवत दिखाता हूँ हे नटखट पर छट जाए बुराई की दूल बरस से लगे यहां अच्छाई की फूल यह माया भी परवत है मेरी जीत की पहली मंजिल है और मुझे इसके बार में पता ही नहीं था खुब सही जगा सोची थी तुमने सुनेरे चिंगो छपाने की राणी परी लेकिन बड़ी पुरी हूँ मैं इसलिए जहां तुमारी अच्छाई की सोच नहीं पहुचती वहां पर मेरी पुराई आसानी से पहुच जाती है देख लो राणी परी पस अब कुछ कदम दूर हूँ मैं सुनेरे चिंग से बालवी कहा रहे गए चलो मुझे सुनेरे चिंग देखना है और तुम्हे पता है ना हमाले पास जादा समय नहीं है हां महत मुझे पता है चलो हमारी कमर मेरी आप पुरा का पुरा टेंकर हमारे उपर गिर गया पादी का टेंकर नहीं पूरी की पूरी मालगा डियंपर गिर गया मुझे भी लगाए मेरी आख लाल हुए और मुझे भी दर दो रहे बस आपकी तो सिफ आख ही लाल हुए वह तो थोड़ी देर में ठीक भी हो जाएगी पाद लेकिन हमारे उपर तो पूरे के पूरा आप गिरे हो आप तुम चाब बैटो अभी बैट ही गया हो ना तो सोचो इसा बर्गर गोल्विंग आइस क्रीम अब ये ये जो हमें आरा दर्द मिता सकते हैं वह अब रहा नहीं जा रहा है चलो खाई लेते हैं इसे भी ट्वेंटी टू मिनिट्स तो फुट्टी सेकिंट्स तक अमने कुछ नहीं गाई तुमें भूख लगी होगी ना चलो तुम खाई लो तो या भड़ गया पे तब ये मेहर और बलु गायब हुए तो हुए कैसे वास वाश गायब हुए थुए तो हुए थे लेकिना प्पट करके गायब हुए रच जान दे किया मॉन्टू बॉस को इस सब से कोई फरक नहीं पड़ते है उनका तो हर कोई पोपट करके जाते है इस पार ऐसा नहीं होगा उन विट्टियों का बैंड में बजा करी रहूंगा पाउडर मतलब बॉस दुश्मन के घर लगा के जाने के क्या जूरत है अरे बेवकुफो यह मेकप का पाउडर नहीं है यह खुजली का पाउडर है बहुत खुजली है आप में वाह वाह क्या इडिया है वाह पाउडर वो दोनों पिद्धी जरूर अपने घर गए होंगे उनके घर में उसकी उनकी बैंड ना बजा ही न तो मेरा नाम भी मॉन्टू तो ग्रीचेश लखानी नहीं फॉलो मी मामा मामा मॉन्टू गाते ही रोगे चलो गे भी फॉलो मे फॉलो मे रुको में यही है वो सीब जिसके अंदर सुने रेचिंको रखा गया है पास्मा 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 मेर तुमने सुनेरा चेन देख लिया तब हम चलते हैं इस सीब के बंद होने से पहले मुझे सुनेरा चेन चुराना होगा पर कैसे चुराओं बालवीर तो यही है इस समय इसने मुझे मेरे रोप में देख लिया वो हो सकता है वो मेरा खेल बिकारते हैं हम जल से जल निया से चलते हैं इससे पहले की कोई आज है हाँ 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 महर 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 अरे महर कहा चली गई महर सुने राचिन मुझे सुने री चिंग को देखना चाहिए क्यों सरक्षित है की नहीं पास्मा काली पुझे नहीं महा पास्मा क्यों सरक्षित है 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 क्यों सरक्षित है